Hello and good morning to everyone. आज हम लोग जिस टॉपिक के बारे में बात कर रहे हैं वो टॉपिक है Drude model, या जिसको हम लोग free electron theory of metals भी बोलते हैं। तो, Drude model या फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी एग्जैक्टली क्या होती है, चलो आज हम लोग देखते हैं। तो ये जो Drude model है या free electron theory of metals है, इस, इसको समझने से पहले हम एक चीज़ देख लेते हैं जिसमें एक चीज़ कही गई है, it is the free electron gas model, that is free electron gas model. ये एग्जैक्टली क्या होता है, सबसे पहले हम लोग वो देखते हैं एंड then उसके बाद Drude model एग्जैक्टली क्या है या free electron theory of metals क्या है वो चीज़ है। अगर बेसिकली अगर बात करें तो ड्रू, Drude model या free electron theory of model जो है वो बेसिकली एक्सप्लेन करती है the electrical conductivity in the metals, या बोल सकते हैं इलेक्ट्रिकल या थर्मल कंडक्टिविटी जो है मेटल्स में जो भी है उसको एक्सप्लेन करती है। तो सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं free electron gas model exactly होता क्या है, ठीक है। अब ऑब्वियसली हम अगर इसकी लिटरल मीनिंग को देखें तो यहाँ पर बात हो रही है किसी फ्री इलेक्ट्रॉन्स की बात हो रही है एंड गैस की बात हो रही है, तो इलेक्ट्रॉन्स और गैसेस से रिलेटेड कोई चीज़ होगी हमारे पास यहाँ पर, तो उस चीज़ के बारे में बात हो रही होगी। तो जो free electron gas model जो है वो बहुत सारी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल्स को एक्सप्लेन करता है in the form of free electron gas model. अब इस मॉडल को समझने के लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हम लोग एक, एक कोई भी मटेरियल एज्यूम करते हैं। हमारे पास मटेरियल है, अब इस मटेरियल में हमारे पास नंबर ऑफ एटम्स हैं। अब ये जो नंबर ऑफ एटम्स हैं, इन नंबर ऑफ एटम्स में मान लो फॉर एग्जांपल कोई भी एटम जो है वो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है। जब कोई भी एटम जो है वो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा तो वहाँ पर क्या होगा कि एटम एनर्जी एब्जॉर्ब करने के बाद उसका जो इलेक्ट्रॉन है वो इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा, ये इलेक्ट्रॉन फ्री हो जाएगा मूव करने के लिए, और पीछे क्या बचेगा, एक होल बचेगा, ठीक है। अब ये जो एटम में से इलेक्ट्रॉन फ्री हुआ, होल पीछे बचा, दैट मीन्स कि हमने हमारे प्रीवियस लेक्चर्स में ऑलरेडी हमको बैंड थ्योरी के अकॉर्डिंग मालूम है कि वैलेंस बैंड में सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स रहते हैं एंड वैलेंस बैंड से एनर्जी एब्जॉर्ब करने के बाद वो कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं। कंडक्शन बैंड में जाने के बाद these electrons are free to move anywhere within the metal surface. अब यहाँ पर क्या है, ये इलेक्ट्रॉन क्या है, ये इलेक्ट्रॉन फ्री है मूव करने के लिए कहीं भी, कहाँ पर, मटेरियल सरफेस जो है उसके अंदर, वो मटेरियल सरफेस से बाहर नहीं। अब यहाँ पर हम क्या करते हैं, ये जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन को अज्यूम कर लेते हैं। अज्यूम क्या करते हैं, ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन जो है वो फ्री, फ्री है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या करेगा, फ्रीली मूव करेगा, जाएगा, दूसरे इलेक्ट्रॉन के साथ कोलाइड करेगा, फिर आए आगे जाएगा, तीसरे इलेक्ट्रॉन के साथ कोलाइड करेगा, फिर जाके चौथे इलेक्ट्रॉन से कोलाइड करेगा, फिर पांचवें से कोलाइड करेगा, फिर छठे से कोलाइड करेगा, फिर सातवें से कोलाइड करेगा, फिर आगे चला जाएगा। इस तरह से जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन का रैंडम मूवमेंट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर ये जो इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या है, वीकली बाउंडेड इलेक्ट्रॉन जो है वो एटम्स के साथ जो होते हैं वो फ्रीली मूव कर जाते हैं <coughs> और within the volume of the metal surface. तो ये जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है मेटल के, वो उनको हम लोग बोला कि मैंने बताया कि ये कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं, that is why they are known as conduction electrons. तो यहाँ पर क्या है, वीकली बाउंडेड, वीकली बाउंडेड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब ये जो वीकली बाउंडेड इलेक्ट्रॉन जो हैं वो फ्री होके क्या बन जाते हैं, उनको हम लोग कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स बोलते हैं। अब कंडक्शन इलेक्ट्रॉन्स <coughs> और जो आयन कोर्स है, पीछे जो हमारा पॉजिटिव आयन जो बचा, उन दोनों के बीच में जो फोर्स है वो बेसिकली हम लोग नेग्लेक्ट करते हैं। यहाँ पर वी नेग्लेक्ट द फोर्स या forces between free electron and bounded ion, positive ion, ठीक है। अब यहाँ पर हम ये देखते हैं कि टोटल एनर्जी जो है वो सारी की सारी काइनेटिक एनर्जी है। क्यों? क्योंकि हम लोग वो क्या है, मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से ले रहे हैं, इसीलिए काइनेटिक एनर्जी ही टोटल एनर्जी है। और यहाँ पर हम लोग क्या बोलते हैं, टोटल एनर्जी जो है, total energy is kinetic energy and potential energy जो है उसको हम लोग नेग्लेक्ट कर देते हैं, it is neglected here in this case, ठीक है। तो अब यहाँ पर एग्जैक्टली हम क्या देख रहे हैं या हम क्या अज्यूम कर रहे हैं बेसिकली कि जो फ्री इलेक्ट्रॉन जो हैं या कंडक्शन इलेक्ट्रॉन जो हैं वो मेटल सरफेस के साथ, मेटल सरफेस के अंदर फ्रीली मूव कर रहे हैं <clears throat> एंड कोलाइड कर रहे हैं। किस तरह से? जैसे कि किसी एक गैस के मॉलिक्यूल्स या एटम्स हो। तो हम लोग बोल सकते हैं कि जो कंडक्शन इलेक्ट्रॉन जो हैं, कंडक्शन इलेक्ट्रॉन जो हैं behaves like, behaves like atoms और molecules of an ideal gas, ideal gas. Okay, तो यहाँ पर यह हो गया। <coughs> अब यहाँ पर ये बोलते हैं कि ये जो कॉन्सेप्ट है इसको हम लोग इलेक्ट्रॉन गैस भी बोलते हैं, क्योंकि इलेक्ट्रॉन जो है वो गैस मॉलिक्यूल्स की तरह बिहेव कर रहे हैं, वो चार्ज होते हैं और ऑर्डिनरी गैस जो है जनरली न्यूट्रल होती है। एक चीज़ ये, दूसरी चीज़ ये कि इलेक्ट्रॉन कंसंट्रेशन जो होती है मेटल में वो ज़्यादा होती है इन कंपैरिजन टू इलेक्ट्रॉन जो हमारे पास आइडियल गैस जो होती है उसके कंपैरिजन में। तो दो बेसिक डिफरेंस यहाँ पर हो जाता है, ठीक है, दोनों में बेसिक डिफरेंस ये गैस में और यहाँ पर मेटल के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इन दोनों में दो बेसिक डिफरेंस जो कि मैंने बताया कि इलेक्ट्रॉन गैस जो है चार्ज रहती है बट ऑर्डिनरी गैस जो है न्यूट्रल रहती है। यहाँ पर कंसंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है बहुत ज़्यादा होता है बट यहाँ पर एटम्स का कंसंट्रेशन कम होता है, ठीक है। अब अगर मेटल्स की बात करें तो alkali metals for example sodium की अगर बात करें, हमारे पास सोडियम जो है, सोडियम का अगर <coughs> इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें that is one S two, two S two, two P six, three S one, that is electron, atomic number is eleven, two plus two four, six ten and one eleven. अब यहाँ पर वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है वो कौन से स्टेट में है, थ्री एस स्टेट में। तो मेटल है, मेटल के अंदर ये जो इलेक्ट्रॉन है वो कंडक्शन इलेक्ट्रॉन बन जाएगा ये वाला, ठीक है, और throughout the sodium crystal move करेगा। और बचे हुए हमारे ये जो टेन इलेक्ट्रॉन जो हैं वो क्या हो जाएँगे, they will be positive ions. तो हम बोल सकते हैं यहाँ पर जो थ्री एस वन जो है this will become conduction electron, ये हो जाएगा कंडक्शन इलेक्ट्रॉन, और बचे हुए, अ, जो टेन सोडियम जो है इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या बन जाएँगे, हमारे पॉजिटिव आयन हो जाएँगे, पॉजिटिव आयन की तरह बिहेव करेंगे, ठीक है। तो <clears throat> बोल सकते हैं कि फ्री आयन हो गया, तो जो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ कोर इलेक्ट्रॉन जो है वो <clears throat> सेम है फ्री आयन में और मेटल में। तो जो मेटल क्रिस्टल है उसको हम लोगों ने सपोज किया कि it is consist of a positive metal sign, ये पॉजिटिव मेटल आयन हो गया हमारे पास, और फ्री इलेक्ट्रॉन गैस हो गई। ये तो सिर्फ मैंने एक एटम की बात की सोडियम की, अगर हमारे पास पूरा का पूरा सोडियम मटेरियल है तो वहाँ पर क्या है वो फ्रीली मूव कर रहे हैं, बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं और फ्रीली मूविंग, और बहुत सारे सोडियम के पॉजिटिव, अ, आयन कोर है हमारे पास जो कि है। तो <clears throat> ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो एटम्स या molecules of a perfect gas behave करते हैं, इसीलिए उसको हम लोग free electron gas, that is why they are known as, sometime they are known as free electron gas और इलेक्ट्रॉन क्लाउड भी बोलते हैं, ठीक है। अब इसमें एक और कॉन्सेप्ट आता है free electron Fermi gas.
Free electron Fermi gas. एक और कॉन्सेप्ट आता है, ये फ्री इलेक्ट्रॉन फर्मी गैस क्या हो जाती है कि it is a gas of free and non interacting non interacting non interacting electrons subjected to subjected to Pauli's exclusion principle. Pauli's exclusion principle, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन फर्मी गैस। ठीक है, अब ये जो बेसिकली ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जो थ्योरी दी गई वो किस लिए दी गई, to give the, uh, to explain the properties of metals. तो ये किस लिए आई, it can explain, it can explain metallic properties या प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल्स। ठीक है, अब कौन-कौन सी मेटेलिक प्रॉपर्टीज़ को एक्सप्लेन कर सकता है, कैसे एक्सप्लेन करता है, वो एग्जैक्टली हम लोग देखते हैं। तो <coughs> ये बेसिकली जो एक्सप्लेनेशन है मेटेलिक प्रॉपर्टीज़ का वो दिया था ड्रूड एंड लॉरेंस में, लॉरेंस ने on the basis of classical theory. ठीक है, क्लासिकल थ्योरी जिसमें कि मैक्सवेल बोल्ट्जमैन स्टैटिस्टिक्स यूज किए गए थे। Classical theory applying the, applying the Maxwell Boltzmann statistics, statistics to the electron gas. अब ये मैक्सवेल बोल्ट्जमैन स्टैटिस्टिक्स क्या होता है कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पार्टिकल्स, जिसमें कि पार्टिकल जो है इनडिस्टिंग्विशेबल होते हैं, हम पार्टिकल्स को डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते हैं, that is the Maxwell Boltzmann statistics. ठीक है, अब यहाँ पर म्यूचुअल रिपल्शन जो है between the negatively charge electrons वो नेग्लेक्ट की गई थी और अज्यूम किया गया था कि जो म्यूचुअल रिपल्शन है या दोनों के बीच में जो पोटेंशियल फील्ड है वो कांस्टेंट है हर जगह। तो द थ्योरी कैन एक्सप्लेन, ये जो हमारी थ्योरी थी, द थ्योरी दैट मीन्स कि जो ड्रूड थ्योरी है, free electron theory of metals है या ड्रूड लॉरेंस थ्योरी है, कैन एक्सप्लेन कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ को एक्सप्लेन कर पाई थी या मेटल्स के बारे में क्या-क्या एक्सप्लेन कर पाई थी। उसमें सबसे पहला जो था कि it can explain Ohm's law, ठीक है। दैट मीन्स कि क्या चीज़ हो गया ओम्स लॉ कि current I, current I is proportional to potential difference, potential difference <coughs> जिसको हम लोगों ने ई बोल दिया। तो I is proportional to E और E upon I is equals to हम लोगों ने आर बोल दिया, that is proportionality constant, proportionality constant जिसको हम लोग रेजिस्टेंस के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। सेकेंड चीज़ क्या एक्सप्लेन की थी, for pure metals, for pure metals जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी है, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी जो है जिसको हम लोग सिग्मा से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, is inversely proportional to, it is inversely proportional to absolute temperature, absolute temperature. तो हम लोगों ने बोल दिया it is electrical conductivity is inversely proportional to the absolute temperature. But impure, impure metals के लिए, इम्प्योर मेटल्स के लिए electrical conductivity is inversely proportional to, this is inversely proportional to the square root of absolute temperature. ठीक है, ये हो गया सेकंड चीज। अब इसमें जो थर्ड चीज जो है, जो कि मॉडल में एक्सप्लेन, अ, करवाई थी, that was for most of the metal the resistivity rho, resistivity rho जो है it is inversely proportional to the pressure, that means 1 upon pressure. तो हम लोग बोल सकते हैं rho is inversely proportional to 1 upon P pressure. Next thing is the ratio of thermal conductivity, the ratio of thermal conductivity जिसको हम लोगों ने बोला K to electrical conductivity, electrical conductivity जो कि हम लोगों ने अभी देखा, sigma is proportional to <coughs> is proportional to absolute temperature, absolute temperature जिसको हम लोगों ने कैपिटल टी से डिनोट किया। तो हम बोल सकते हैं ratio of thermal conductivity to the electrical conductivity, ये हो गया K upon sigma is proportional to absolute temperature T, और जिसको हम लोग it is also known as, this is known as, this is known as Wiedemann Franz law, this is known as Wiedemann Franz law, ठीक है, इसको हम लोग वीडमैन फ्रांज लॉ भी बोलते हैं, ठीक है। ये चार चीज़ें एक्सप्लेन की थी। उसके बाद नेक्स्ट फिफ्थ है कि <coughs> एक कैरेक्टरिस्टिक प्रॉपर्टी है मेटल्स का, that means their complete opacity, their opacity and high lustre. That means कि अगर आपने देखा होगा कि जितने भी मेटल्स हैं वो ओपेक होते हैं, दैट मीन्स कि उनमें से लाइट पास नहीं होती, हम मेटल्स के आर पार नहीं देख सकते हैं। अगर हमारे सामने किसी दूसरी चीज़ के बीच में मेटल की कोई भी शीट रख दी जाए तो हम सामने वाली चीज़ नहीं देख पाएँगे, we can not see other side of that metal. फिर जितने भी मेटल्स होते हैं वो शाइनी होते हैं, लस्चरस हो-, होते हैं। तो ये सारी चीज़ें <coughs> दिखेगी। तो मेटल क्या है, एक ओपेक बॉडी की तरह बिहेव करता है। क्यों? क्योंकि जब भी लाइट एनर्जी क्या है किसी भी मेटल क्रिस्टल के ऊपर फॉल करती है तो जो फ्री इलेक्ट्रॉन जो है वो ऑसिलेट करते हैं सेम फ्रीक्वेंसी में, जो कि इंसिडेंट लाइट की फ्रीक्वेंसी है। इस तरह से पूरी की पूरी लाइट जो है वो एब्जॉर्ब हो जाती है मेटल्स में, और जो मेटल है वो एक ओपेक बॉडी की तरह, बॉडी की तरह बिहेव करते हैं। अगर मान लो ये जो लाइट एनर्जी है वो डायरेक्टली पास हो जाती, एब्जॉर्प्शन नहीं होता, वहाँ पर ट्रांसमिशन होता लगभग <coughs> 96%, तो वो क्या है किसी एक ट्रांसपेरेंट बॉडी की तरह काम करती है। और उनके अंदर लस्चर क्यों होता है? क्योंकि इस इंसिडेंट लाइट जो है वो क्या करती है, फ्री इलेक्ट्रॉन्स को एक्साइट कर देती है, और जब ये इलेक्ट्रॉन जो है इनिशियल स्टेट में वापस आते हैं तो वो क्या है, कुछ लाइट इमिट करते हैं। कितनी एनर्जी की? जो एनर्जी लेके वो हायर स्टेट में गए थे। जिसमें जैसे इसको समझने के लिए अगर मैं आ, ये दो स्टेट बना दूं, ये हमारे पास लोअर एनर्जी स्टेट ई वन आ गया, ये higher energy state E two आ गया। तो पहले इनिशियल केस में क्या है, अगर मैं ओपेसिटी की बात करूँ तो ओपेसिटी में अगर मान लो ये मटेरियल है, मटेरियल के अंदर जो एटम्स जो हैं, ये एटम क्या है अपनी जगह फिक्स रहते हैं। जब कोई भी एनर्जी जो है एच न्यू आएगी तो ये क्या कर रहे हैं, ये इस एनर्जी को एब्जॉर्ब करने के बाद अपनी ही जगह पे वाइब्रेट करते हैं, ये एनर्जी एब्जॉर्ब करने के बाद, इसीलिए ये पास नहीं हो सकती, इसीलिए वो ओपेक होगी। और यहाँ पर क्या है, वो क्या करते हैं, यहाँ पर अगर मान लो कोई भी इलेक्ट्रॉन है वो एनर्जी एब्जॉर्ब करके हायर स्टेट में जाएगा और कुछ टाइम बाद वो वापस नीचे आएगा एंड जो है एनर्जी जो है सेम एनर्जी सेम फ्रीक्वेंसी की वो इमिट कर देगा, इसीलिए वो उनके पास मेटेलिक लस्चर होता है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो है जिसको एक्सप्लेन किया था कि जो स्पेसिफिक हीट और पैरामैग्नेटिज्म ऑफ मेटल जो है उसको एक्सप्लेन किया था, specific heat and paramagnetism, paramagnetism of metals उनको एक्सप्लेन किया था, ठीक है, on the basis of interaction between the free electrons and external energy source, भले ही वो external energy source thermal energy हो गया, मैग्नेटिक एनर्जी हो गया। तो उसकी वजह से क्या है कि <clears throat> या जो रिजल्ट आया उसने ये प्रेडिक्ट किया कि क्लासिकल थ्योरी के बेसिस पे हमने मैक्सवेल बोल्ट्जमैन स्टैटिस्टिक्स यूज़ की, वो मच लार्जर है देन एक्चुअली ऑब्जर्व्ड वैल्यूज। तो <clears throat> बाद में क्वांटम मैकेनिक्स को यूज़ करते हुए फर्मी डिरैक स्टैटिस्टिक्स यूज़ करते हुए ये देखा गया कि जो रिजल्टिंग वैल्यूज़ है स्पेसिफिक हीट की एंड पैरामैग्नेटिक ससेप्टेबिलिटी की, वो एग्रीमेंट इन एग्रीमेंट थी with the experiment result. Okay, तो ये थे हमारे <coughs> बोल सकते हैं मेरिट्स या कैरेक्टरिस्टिक्स या कौन-कौन सी चीज़ें जो कि इसने, अ, शो की थी। किसने शो की थी? The free electron gas theory ने। अब इसके बाद लास्ट जो चीज़ बचता है that is limitation of limitations. अब limitations की अगर बात करें तो limitations में <coughs> बेसिकली कुछ चीज़ें जो थी वो एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। उसमें से सबसे पहले आ जाती है स्पेसिफिक हीट, फिर उसके बाद आ जाती है पैरामैग्नेटिज्म। अब यहाँ पर देखो मैंने पैरामैग्नेटिज्म बोला है बट यहाँ पर कुछ चीज़ ऐसा है जो कि नहीं एक्सप्लेन कर पाई थी। पैरामैग्नेटिज्म आ गया, उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जो है हॉल कोफिशिएंट आ गया, हॉल, अ, कोफिशिएंट आ गया, उसके बाद नेक्स्ट आ गया जो वीडमैन फ्रांस लॉ है, वीडमैन फ्रेंच लॉ आ गया, उसमें कुछ चीज़ें एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। फिर मैग्नेटो रेजिस्टेंस आ गया, सॉरी मैग्नेटो रेजिस्टेंस आ गया, फिर उसके बाद नेक्स्ट आ गया temperature dependence, temperature dependence of electrical conductivity, and the last one is directional dependence of, that is directional dependence of, dependence of electrical conductivity. ये सारी चीज़ें वो एग्जैक्टली एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। जैसे कि अगर स्पेसिफिक हीट की बात करें तो वो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट के साथ में डिसएग्रीमेंट थी, बट ये जो इलेक्ट्रॉन थ्योरी जो है वो ये नहीं कर पाई थी कि dominance of low temperature specific heat जो है evaluation by its electronic contribution. फिर एक्सपेरिमेंटल सेकेंड अगर पैरामैग्नेटिज्म की बात करें तो पैरामैग्नेटिज्म में ये आ जाता है कि जो पैरामैग्नेटिज्म ऑफ मेटल जो है वो इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर है, दैट मीन्स कि this is not at all explained by free electron theory. फिर वीडमैन फ्रांस लॉ जो है उसमें क्या बोलते हैं, it is consequences of free, consequence of free electron theory, जो कि ये बताता है के अपॉन सिग्मा टी की वैल्यू देता है, जहाँ पर के थर्मल कंडक्टिविटी ऑफ मेटल है जो कि एग्री हो रहा है थ्योरेटिकल वैल्यू पे ऑर्डिनरी टेम्परेचर पर, बट लो टेम्परेचर पर डेविएशन देता है। हॉल कोफिशिएंट में भी स्ट्रेंथ ऑफ मैग्नेटिक फील्ड पे जो होल्ड हॉल कोफिशिएंट है वो डिसएग्रीमेंट में आता है। तो इस तरह से मैग्नेटो रेजिस्टेंस की बात, बात करें तो ये resistance of wire perpendicular to uniform magnetic field बताता है, but it should not dependent on strength of field, but practically वो डिपेंडेंट होता है। फिर temperature dependence of electrical conductivity की बात करें, बट ये इट डज नॉट प्रिडिक्ट कि क्या हो सकता है, बट प्रैक्टिकली प्रेडिक्शन किया जा सकता है। डायरेक्शनल डिपेंडेंस की अगर बात करें तो कुछ मेटल्स में वो ओरिएंटेशन ऑफ स्पेसिमेन के ऊपर डिपेंड करती है with respect to electric field, और इन स्पेसिमेन में वो ज़रूरी नहीं कि parallel to the external electric field हो। तो ये था हमारा आज का फ्री इलेक्ट्रॉन थ्योरी या Drude model या ड्रूड लॉरेंस मॉडल या free electron gas theory. Thank you.